हाँ पलकें झुकी है, साँसें रुकी है, कोई हमें पुकारे।
Hey guys, welcome to my YouTube channel editor Anand. तो फ्रेंड, आज की इस video में हम full screen moving lyrics status video बनाने वाले हैं, जैसा कि आप video की स्टार्टिंग में देख चुके हो। तो फ्रेंड, अगर आप भी अपने फोटो के साथ या किसी के भी फोटो के साथ कुछ इस प्रकार का Status video क्रिएट करना चाहते हो तो इस video को आपको एंड तक देखना है ताकि आप स्टेप बाय स्टेप समझ पाएं कि video को एडिट कैसे करना है। फ्रेंड, ऐसे Status video बनाने के लिए हमें एक एप्लीकेशन चाहिए जिसका नाम है kinemaster. तो उसका लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, video editing के लिए अपने kinemaster एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड, हम अपने kinemaster एप्लीकेशन में आ गए हैं। आने के बाद यहाँ पर हमें न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर हमें नौ पॉइंट सोलह का रेशियो लेना है। लेने के बाद यहाँ पर हमें क्रिएट पर क्लिक कर देना है। अब हम यहाँ पर सबसे पहले अपने बैकग्राउंड इमेज का सिलेक्शन करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पर हम इस इमेज वाले सेक्शन में जाना है। उसके बाद यहाँ से हमें कोई भी एक कलर के इमेज का सिलेक्शन कर लेना है। तो जैसे मैं यहाँ से ब्लैक का सिलेक्शन कर ले रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पर इसकी ड्यूरेशन को खींचकर हमें कुछ इस प्रकार से बढ़ा लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ पर आप जितने सेकंड का बनाना चाहते हो उतने सेकंड का रख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर हमें क्लिक करके इसकी स्क्रीन को कुछ इस प्रकार से जूम कर लेना है और यहाँ से हमें बैक आ जाना है और स्क्रॉल करके स्टार्टिंग पोजीशन पे आ जाना है। फ्रेंड, इसमें अपना फोटो ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने फोटो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ पर आप चाहो तो अपना फोटो भी यूज कर सकते हो। फ्रेंड, मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि मैं यहाँ पर जितने फोटोज और वीडियोज का यूज करूंगा उनका सबका लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने फ़ोटो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ पर हमें कुछ इस प्रकार से इसे जूम कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको भी जूम कर लेना है अच्छे से। जूम करने के बाद हमें कुछ इस प्रकार से यहाँ पर ऊपर के साइड में ऐसे करके इस साइड से हमें फ़ोटो को सेट करना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको भी सेट करना है। उसके बाद यहाँ पर इसकी ड्यूरेशन को खींचकर हमें कुछ इस प्रकार से यहाँ पर एंड तक कर लेना है। करने के बाद स्क्रॉल करके स्टार्टिंग पोजीशन पे आ जाना है। अब फ्रेंड, यहाँ पर हमें इस चाबी पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें स्क्रॉल करके यहाँ पर एंडिंग पोजीशन पे कुछ इस प्रकार से आ जाना है। उसके बाद यहाँ पर हमें फोटो को कुछ इस प्रकार से स्लाइड कर देना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको स्लाइड कर देना है। जब तक कि हमारा फोटो एंड नहीं हो जा रहा तब तक हमें कुछ इस प्रकार से ऐसे करके स्लाइड कर देना है। उसके बाद हमें कुछ इस प्रकार से बैक आ जाना है और स्क्रॉल करके स्टार्टिंग पोजीशन पे आ जाना है। अब फ्रेंड, इसमें अपना एक फोटो और ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने फोटो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने फोटो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ पर इसकी साइज को भी हमें कुछ इस प्रकार से जूम कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको भी जूम कर लेना है। जूम करने के बाद यहाँ पर हमें कुछ इस प्रकार से इस साइड से ऐसे करके सेट कर देना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको भी ऐसे करके सेट कर देना है। सेट करने के बाद यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर इसकी ड्यूरेशन को खींचकर हमें कुछ इस प्रकार से यहाँ पर एंड तक कर लेना है। करने के बाद स्क्रॉल करके स्टार्टिंग पोजीशन पे आ जाना है। फ्रेंड यहाँ पर इस फोटो को हमें कुछ इस प्रकार से थोड़ा सा और नीचे के साइड में खिसका लेना है, कुछ इस प्रकार से देख सकते हो। अब यहाँ पर हमें इस चाबी पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें कुछ इस प्रकार से एंडिंग पोजीशन पे आ जाना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको एंडिंग पोजीशन पे आ जाना है कुछ इस प्रकार से। उसके बाद हमें इस फोटो को कुछ इस प्रकार से इस साइड से स्क्रॉल कर देना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको फोटो को स्क्रॉल कर देना है। उसके बाद यहाँ से हमें कुछ इस प्रकार से बैक आ जाना और स्क्रॉल करके स्टार्टिंग पोजीशन पे आ जाना है। अब फ्रेंड इसमें अपना एक फोटो ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने फोटो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने फोटो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ पर नीचे के साइड में आएंगे तो यहाँ पर हमें ब्लेंडिंग में आना है। ब्लेंडिंग में आने के बाद मुझको कुछ इस प्रकार से इसे स्क्रीन कर देना है। उसके बाद यहाँ पर इसकी साइज को हमें कुछ इस प्रकार से जूम कर लेना है और यहाँ पर दोनों फोटो के सेंटर में हमें कुछ इस प्रकार से इसे सेट कर देना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको भी सेट कर लेना है और यहाँ पर हमें इसकी ड्यूरेशन को खींच कर कुछ इस प्रकार से यहाँ पर एंड तक कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको भी कर लेना है। उसके बाद स्क्रॉल करके हमें कुछ इस प्रकार से स्टार्टिंग पोजीशन पे आ जाना है। अब फ्रेंड इसमें अपना एक lyrics status video ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने स्टेटस वीडियो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने स्टेटस वीडियो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ पर हमें कुछ इस प्रकार से स्क्रॉल करके थोड़ा सा आगे की तरफ स्क्रॉल कर देना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे के साइड में आएंगे तो यहाँ पर हमें ब्लेंडिंग में आना है। ब्लेंडिंग में आने के बाद हमें कुछ इस प्रकार से इसे मल्टीप्लाई कर देना है एंड इसकी साइज को हमें कुछ इस प्रकार से जूम कर लेना है और इसे हमें थोड़ा सा रोटेट करके अच्छे से यहाँ पर इसकी सेंटर में कुछ इस प्रकार से सेट कर देना है। सेट करने के बाद यहाँ से हमें अच्छी तरीके से कुछ इस प्रकार से बैक आ जाना है। अब फ्रेंड इसमें अपना एक टेम्पलेट वीडियो ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद हमें कुछ इस प्रकार से यहाँ पर स्प्लिट स्क्रीन में आना और इसे हमें फुल स्क्रीन में कर लेना है। उसके बाद हमें कुछ इस प्रकार से यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर नीचे के साइड में आएंगे तो यहाँ पर हमें ब्लेंडिंग में आना है। ब्लेंडिंग में आने के बाद हमें कुछ इस प्रकार से इसे स्क्रीन कर देना है। स्क्रीन करने के बाद हमें सिंपली आपको कुछ इस प्रकार से बैक आ जाना है। तो फ्रेंड हमारा स्टेटस वीडियो कम्प्लीटली बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए फ्रेंड आपको थोड़ा सा प्ले कर कर दिखाते हैं। तो देख सकते हो फ्रेंड हमारा स्टेटस वीडियो कुछ इस प्रकार से बनकर तैयार हुआ है। अब इसे अपने फ़ोन में सेव करने के लिए यहाँ पर हमें इस एरो पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्वालिटी आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो और सेव एज वीडियो पर क्लिक कर देना और आपका वीडियो सेव होना स्टार्ट हो जाएगा।